मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं माँ सीता का आशीर्वाद हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, आज सीता नवमी है। सबसे पहले सीता नवमी के अवसर पर हम अपने समस्त मित्रगण एवं समस्त भारतवासी को बधाई देते हैं, अभिनंदन करते हैं। तो माता सीता का अवतरण इस धरती पर क्यों हुआ? तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन जरूर दबाइए, ताकि जब कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। शास्त्रों के अनुसार देवी के 108 रूप हैं। इनमें से धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी की आराधना सभी लोग करते हैं। त्रेता युग में दुख, शोक, व्याधि एवं पीड़ा से ग्रस्त त्रस्त मानव समुदाय सहित सभी जीवों के कल्याण के लिए मिथिला की धरती पर लक्ष्मी माता ने माता सीता के रूप में वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अवतार लिया। जनक सुता जग जननी जानकी, अतिशय प्रिय करुणा निधान की, ताके जुग पद कमल मनाबऊ, जासु कृपा निर्मल मति पाबऊ। इसलिए इस दिन को श्री सीता नवमी भी कहा जाता है। सीता नवमी का पर्व श्री राम नवमी के ठीक एक महीने बाद आता है। भक्त इस दिन व्रत रखकर उपवास करते हैं तथा माँ सीता सहित प्रभु श्री राम, श्री लक्ष्मण एवं भक्त शिरोमणि श्री हनुमान जी की विधिवत पूजा अर्चना करते हैं। मान्यता है कि माता सीता की आराधना करने से जीवन की सभी परेशानियां दूर हो जाती है। सीता नवमी के दिन सुहागिनी अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है। माता सीता को पवित्रता, स्वच्छता एवं शुद्धता का प्रतीक माना जाता है। माता सीता सभी जीवों की जननी यानी माता स्वरूपा है। वे अपने भक्तों के आशीर्वाद के रूप में धन, स्वास्थ्य, बुद्धि और समृद्धि आदि प्रदान करती है। श्री सीता नवमी को उत्तर प्रदेश के अयोध्या के अलावा बिहार के सीतामढ़ी, जनकपुर, जो अभी तत्काल नेपाल में है, काफी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन को भक्त श्री राम दरबार यानी माता सीता, प्रभु श्री राम, लक्ष्मण एवं भक्त शिरोमणि श्री हनुमान जी की मूर्तियों को एक रथ में सजा सवा कर भक्तिपूर्वक यात्रा निकालते हैं।
सीता कैसे अवतरित हुई इस पृथ्वी पर? तो त्रेता युग में बिहार के मिथिला में भीषण अकाल पड़ा। प्रजा को भूख से तड़पते मरते देख पुण्यात्मा राजा जनक अत्यंत विचलित हुए। पंडितों ने उन्हें स्वयं हल चलाकर भूमि जोतने की सलाह दी। महाराज जनक ने भूमि जोतना शुरू किया। कुछ देर बाद हल एक स्थान पर किसी वस्तु से टकराकर रुक गया। सैनिकों ने जब वहां खोद कर देखा तो हल की फाली की नोक एक सुंदर और बड़े कलश से फंसी हुई थी। कलश को जब बाहर निकाला गया तो उसमें एक नवजात कन्या थी। धरती माता के आशीर्वाद स्वरूप राजा जनक ने उक्त कन्या को अपनी पुत्री के रूप में स्वीकार किया। उसी समय मिथिला में तीव्र वृष्टि हुई और इस प्रकार वैशाख शुक्ल की नवमी तिथि को माँ सीता के अवतरण के साथ ही राज्य का अकाल भी समाप्त हो गया। हल की फाली की नोक यानी सीता से टकराने के कारण कन्या का नाम सीता रखा गया। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।